नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों कोई कुछ भी कहे मगर शांत रहना क्योंको दोसों आने वाले 24 घंटों के अंदर यह खुशकबरी शबका निंदूडा देगा जिहां दोसों हम आप शबी को बता दी कि अब आपको चुप रहने का वक्त आ गया है जिहां दोसों अब आपका हुआ शमय है जब आपको चुप रहना है और आपकी किश्मत शबको जवाब देने वाली है जिहां दोस्तों आप शिवी को बता दे कि कलशे आप शिवी के जुनकाल में गरहों की बहुती बड़ी महत्पुन बदलाव होने वाले हैं जिनके कारण दोस्तों आप शिवी के जुनकाल में कुछ ऐसे अचानक शे बड़ी चमतकार होने वाले हैं कुछ इसे महत्पुन बदलाव होने वाले ही जिहा दोस्तों जो कि आपके गरहों के सितिक के लिए और आपके आने वाले भाईश के लिए बहुत ज्यादा महत्पुन और बहुत ज्यादा भागेशाली शावित होने वाला है जिहा दोस्तों इसलिए हमने आप शिवी को कहा है कि किशिव को भी कुछ नहीं कहना है चाहे कोई आपको कुछ भी कहे आपको बश शांत रहना है और चुप चाप होकर अपने किश्मत का खेल देखना है जिहां दोस्तों अब आपका होहा किश्मत आ चुका है जो शबी के मूप को बंद करने वाला शावित होगा जिहां दोसों आप शिवी को बता दे कि 72 शाल पहले आपकी कुंडली में शिय गरहों का निर्मान हुआ था जब शुक्र और गुरू एक इस्तिती में थे और शनी का भी परवाव शुक्र था जिहां दोसों और याश में भी आप शिवी के जुनकाल में कुछे से ही प्रस्तिती का निर्मान होने वाले हैं जो कि दोसों इक परकार्श के कहें तो तिरी गरही योग का भी निर्मान करेगा जिनके कारण दोसों आप शिवी के जुनकाल में धनलाब की शारी शमश्याई दुर हो जाएंगी जिसे दोसों आप शबी को शत्रों शबी मुक्ती मिलने वाला है और जो भी लोग आपके कारियों में अर्चने डाल रही थे दोस्तों यश में उन शबी के मुव बंध होने वाले हैं जिहां दोस्तों यश में आप अपनी शबलता का जंडा हर जगा गारने वाले हैं बशरती आपको कुछ बातों का ध्यान रहना है जिहां दोस्तों कुछ छेत्रों में आपको चूप रहना है तो दोस्तों वह कौन से छेत रहें और कौन से बातों को लेकर आपको शावधन रहना है आज के इस वीडियो में हम शवी बातें गरों की गोज़र पर निर्मेत है जो की इस वीडियो में बताए है तो दोस्तों आप शवी का बश इतना ही दायत और करतब होता है कि आज के इस वीडियो को आप भोल कर भी मिशना करें और शुरू से लेकर अंत तक ध्यांश देखिएगा दोस्तों हम आप शिवी को बता दे कि अगर आप पने जूनकाल के कुछ महत्मुन शमे इस वीडियो को देंगे तो दोस्तों आने वाला शमे भी आपको धनवान बना देगा जिहां दोस्तों दोस्तों हम आप शिवी को बता दी कि व्यक्ति के जूनकाल में गरहों की चाल कुछ यसे बड़े बदलाव करते हैं कि व्यक्ति चाहकर भी उन घटनाओं शेप बच नहीं पाता जिहा दोस्तों और दोस्तों इनका शीधा शीधा स्रे आपकी कर्मों को जाता है कि दोस्तों जैशे अपने कर्म किये हैं वेशे आपको अब फल मिलने वाला है जिहा दोस्तों मालक्षमी का अशी मजरबाद आपशिभी की जुनकाल में हैं तो दोस्तों इनका अर्थ यही है कि आपने पिछले शिमे में अपने जुनकाल को शुदारने के लिए बहुत जादा मेहनत किये हैं जिहां दोसों और अब वक्त आ गया है जब मालक्षमी आपकी जुनकाल में आपके कर्मों का फल देने वाले हैं और शारी दुश्मनों की बोलती बंद करने वाले हैं जिहां दोसों उशे पहले दोसों सरपर्थन जो भी मातालक्षमी के सच्चे फिर भक्त हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा शुन लाइक जरूरी किजेगा और दोस्तों कर आप चैनल पर नई हैं तो दोस्तों भगवान शुन देब के शभी भक्त चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंड बोक्ष में सच्चे मन से जय मालक्षमी जय शुनिदेव जरूर लिखेग दोस्तों आप शुन काल में भगवान शुनिदेव और मालक्षमी कश्चिम किरपाद दिश्टी होगी जिवनकाल के कश्च आप शिबी के धीरे धीरे श्माप्त हो जाएंगे जिहां दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं शुरुआत करते हैं आप शिबी के जिवनकाल के लिए एक बहुत ही महत्पुन ज्यान से जो कि दोस्तों आपको जानना बहुत ही ज्यादा होशा होंगे जिहां दोस्तों आज के इस दोर में अगर आप इन ज्यान को नहीं जान पाएंगे तो दोस्तों आपको बहुत शादा मुश्किलों का भी शामना करना पड़ेगा तो एक दिन हाशिल कर ही लेंगे जिन्दगी की मंजिल हम छोकरें कोई जहर तो नहीं होती है जो खाकर मर जाएंगे हम कहते हैं कि जब वक्त और अपने दोनों एक शात किशी को चोट पहुचाई तो हुआ इंचान बाहर से ही नहीं बलकि अंदर से भी तूटकर पत्थर बन जात है जिहां दोस्तों ध्यान रहें कि हम शबी के पाश शमान प्रतिभा तो नहीं है लेकिन हमारे पाश शमान अवशर तो है ही जिहां दोस्तों अपनी प्रतिभा को विक्षित करने के लिए अता आओ शमे का शिद्वियों करें जिहां दोस्तों और आपको भी थोड़ा खाम खामोश रहना है जिए दोस्तों लोग चाहे कुछ भी शमझे चाहे वो आपके एटिटूट समझे या फिर आपको घमंडी कहे लेकिन दोस्तों आपको खामोश रहना है और दोस्तों ये खामोशी आपका शबर है और शबर का ही फल इश्वर मातारानी आपको देने वाले ही तो आई दोस्तों बात करते हैं शर्परतंग और आपको यह बात यह ज्यान पशन आई हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा श्रालाइक जरूरी किजीगा और इनके लिए कमेंड बॉक्स मिलिक दें जैश्रिकृष्णा राधी तो आई दोस्तों से कही शाथ बात करते ह दोस्तों यह जश्र में दिन के शुरूआत शंतों आप शबी के जूनकाल में कौन शीगरहों की स्तिर में परिवर्तन होने वाले हैं और इनके कारण आपको कौन-कौन शीजितरों में आपको खामोश रहना है कुछ भी नहीं बोलना है दोस्तों सबी बारे में जानेंगे विस्तार शे शाथ ही आपका लवलाइब श्वास करियर और धन को लेके सितियां केश्य वचित होने वाली है दोस्तों जानेंगे शबी के बारे में पूरे ही विस्तार शे तो दोस्तों वीडियो को बिलकुल ही मिशना करें और अंत तक देखिएगा तो आई दोस्तों बात दें कि आप अपने आत्मिश्वास तता भर पर उठ जा दवारा अकेले ही कारियों को उचित अंजाम यश्मित देने में शक्षम रहेंगे इसको बात दोस्तों यश्मित अगर आपके शावधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्मित दिन के दूसरे पक्ष में श्वास तता एहम आपके बंते कारियों में भी रुकावध डाल सकता है तो दोस्तों इनसे जरूर शादन रहें इसको ब्राहत दोस्तों आपको बता दें यश्मित आपके लिए समय होंगे दोस्तों मोज मस्तिक की तरफ अधिक ध्यान रहने के वुज़शे महत्पून काम अभी पीछे रह शकते हैं दोस्तों काम शमदित बातों में आपको अभी रश नहीं आएगा फिर भी दोस्तों जिन कामों को डेड़ लाइनी आ रही है उन काम की तरफ जो है अवश्य ध्यान देना आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों आपको बता दें कि अधिक जिम दोस्तों आप अपने आत्मिश्वास वापिर दिल निश्चे दोरा उनका शमाधानी भी अशानी से ढूंड लेंगे दोस्तों धार्मिक कारेकरम में जाने का अफ्षर भी आपको प्राद होगा दोस्तों आपका शकार्दमंग दिश्टी कौन आपके व्यक्तितु को और अ प्राद मंदी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने के अफशकता होंगी उसको प्राद दोस्तों यह शमय आपके लिए समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि अपने दार्ये शिप बाहर निकल कर नई लोगों के शाथ संपर्क जोड़ने की आप कोसित करते रहें दोस्त दोस्तों यह शमय आपके लिए समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि यह में ग्रह गोचर बहुत थी उत्तम समय आपके लिए लेकर आने वाले हैं और दोस्तों आपके आत्मिश्वास वापिर कार्शमता को और अधिक बल दिरा है दोस्तों यह ग्रह गोचर आपके वायवार में लचिला फन बनाकर रखना चाहिए नईदिकी मित्रिया फिर भाई से भाई के साथ जो है छोटी शी बात का बड़ा कंफूजन को लेकर खड़ा कर सकता है इसको आपको बता दें कि किसी विसे में आपको योगमार दर्शन नहीं मिल पा रहा है जिसकी वज़र से आप अपने काम को योग दिसा नहीं दे पा रहे हैं दोस्तों अपने काम के लिए आप दुसरों पर निर्वर ना रहे हैं किसी विसे में बढ़ रहा कंफूजन आपको बेचेन बना रहा है दोस्तों आपको बता दें कि यह श्मी आप काम से जम्मदीत कोई भी निरले ना दोसतों यदि व्यक्तिगत है तो निडले से जुड़े प्रिढाम का उलकन करके ही आगी बढ़े यह आपके लिए बैल में दोस्तों यह जो आपके समय होंगी दिन की शुरुआत भौत भी बैतरिन तरीके से होंगी इसको ब्रादोस्तों आपको बता दें कि आपके प्रति जो आपके इच्छा है यश्मे पूर्ण होगी बागी का शुतारा प्रवल है दोस्तों अपने कारियों के प्रती आपका उत्सा आपको और शही सफलता यश्मे दिलाने वाले हैं इसको प्रांदी दोस्तों किसी प्रिजन से मुलाकात भी होगी जो कि आपके लिए फाइदेम शाविद होंगी इसको प्रांदी दोस्तों आपको बता दें कि फिर आपके उपर उदास निता हुआ फिर नकार्तमक विचार हावी हो रहा है फर कितना है कि इस बार आप दोनों बातों के बारे में उचित अधिक जोहत जागरूत है इसलिए दोस्तों यश्मे अपने इसमें होंगे दोस्तों यश्मे ववयुवाओं को रोजगार के नए अफ्सरों भी अफसर भी मिलेंगे जिसे दोस्तों अधिक आतमिश्वास उत्पन होगा यश्मे साहीदारी ववयुषाह शमंदी निर्ली लेना भी आपके लिए लाब दायक रहेगा दोस्तों मंतरी न नुक्षान होने की भी इस्तिती बन रही है इसलिए दूस्तों अभी निवेश ना करें और शावधनी बरतें ये आपके लिए बहतर होंगे किसी भी वावशाय की यात्रा को अभी इस तकीती रखना आपके लिए उचित होगा नुकरी पेशा वेक्तियों को भी को उपलब्दी भी ये श्मय हासिल हो सकती है इसको प्रांदों से ये श्मय आपके केरियर के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि गलेमर या फिर कला सोंदर और प्राश्राधान आदिस से जुड़े जो भी वेक्ति है उनके वावशाय में मन मुताबित उपलब्दी भ सुझतिटे दोस्तों और लिए जुड़े ओक्त मदे मोव वाई शाहवी नूचके पर सिखता है लेकिंग दोस्तों जल्दे है इन शमस्याओ का निवारन भी हो जाएगा इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़े बिजनस में भी फाइदमन इस्तियां बन रही है नोकरी पेशा लोगों को भी प्रदोनिती के उचित अफसर भी यश्में मिलने वाले हैं इसको प्राहत दोस्तों यश्में अगर आपकी लव लाइप के लिए बात करें या फिर इन्षे बच कर रहे हैं यह आपके लिए बहतर होंगे इसको प्राहत दोस्तों यश्में आपके लव लाइप के लिए जुस्में होंगे आपको बता दें कि पती पतनी के बीच भावनों तोक शम्मन मजबूत होंगे प्रेम शम्मनों को पारिवरिक शुव किरती मिलने से उमंग और खुशी भरा माहुर रहेगा इसको प्राहत दोस्तों यश्में आपके लव लाइप के लिए जुसमें होंगे दोस्तों यश्मी पती पतनी के शम्मन तो उत्तम रहेंगे ही और आपका घर पर भी और ववशाय पर भी उचित समाझय से उम्मे बना रहेगा और इसके दोस्तों आप पैस्तियों को बहतर दिश्म में ले जाने में भी काम्याब रहेंगे इसको प्राहत दोस्तों यश्में आपके पारिवरिक जोन के लिए जिसमें होंगे आपके प्रेम जीवन के लिए जिसमे होंगे दोस्तों आपको बता दें कि छोटी सी गलत फेमी भी पदी-पद्रें के शम्वनों में तनाव उत्पन करेगी प्रन्तु आपसे सूजबूश से समस्या हल भी हो जाएगा और दोस्तों उन्हें कोई अच्छा उपार भी यश्मे देना ना भूले ये आपकी लव लाइप के लिए यश्मे बहतर होंगे इसको बाहन दोस्तों ये अगर आपकी स्वास्त यानि शेहत को लेकर बात करें तो दोस्तों किसी किसी समय मांसुक तनाव भढ़ सकता है शांत रहने का प्रयाश करें तथा मेड़ेशन में भी कुछ समय आवश्यो वेतित करें ये आपके श्वास्त के लिए समय बहतर होंगे इसको प्रांद दोस्तों याश्म में आपके श्वास के लिए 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